दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. अभी india alliance में एक बड़ा सवाल JDU की तरफ से खड़ा हो गया है कि आखिर क्या वजह है कि जब मुंबई की बैठक में ये तय हो गया था कि एलायंस की तरफ से प्राइम मिनिस्ट्रियल कोई कैंडिडेट नहीं पुटअप किया जाएगा, इस तरह का कोई नाम नहीं लिया जाएगा, तो दिल्ली की बैठक में क्या वजह है कि mamata banerjee और केजरीवाल साहब ने खड़गे साहब का नाम, mallikarjun kharge जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका नाम लिया। और मज़ेदार बात यह है कि JDU के नेशनल स्पोक्स पर्सन केसी त्यागी का जो इंटरव्यू इस आशय का छपा है पटना के अखबारों में, पटना से छपने वाले कुछ नेशनल हिंदी डेलीज में, वो उस इंटरव्यू में सवाल उठाते हैं कि mamata banerjee Arvind Kejriwal से मिलने के बाद उन्होंने स्वयं ही कहा था कि कोई प्राइम मिनिस्ट्रियल फेस नहीं होगा, कोई ऐसा चेहरा हम नहीं पेश करेंगे, सब मिलजुल कर चुनाव लड़ेंगे और चुनाव के बाद जो नतीजे आएंगे, अगर हमारी बहुमत स्थिति होगी तो फिर तय कर लिया जाएगा। JDU भी इसी के हक में है, ऐसा लगता है, खासकर इंटरव्यू को पढ़ने के बाद। तो ये सवाल JDU के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने उठाया है कि mamata banerjee और arvind kejriwal की आपस की बैठक के बाद जब ये बात सामने आई कि नहीं कुछ होगा, फिर मीटिंग में ये क्यों उठ गया, एक सवाल JDU ने उठाया है। दोस्तों, इसकी चर्चा मैंने इसलिए की कि आम तौर पे india एलायंस में अभी तक इस बात पर एक व्यापक सहमति है कि इस एलायंस के जितने कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उनमें सबके पास बड़े-बड़े नेता हैं, कोई ऐसा दल नहीं है जिसके पास कोई बड़ा असरदार नेता ना हो। I mean Sharad Pawar हैं एनसीपी में, डीएमके में एमके स्टालिन हैं, JDU में नीतीश कुमार हैं, इसी तरह से आरजेडी में तेजस्वी यादव हैं, इसी तरह से टीएमसी में आ, mamata banerjee हैं, इसी तरह Arvind Kejriwal हैं। कांग्रेस पार्टी में अनेक नेता हैं जो प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट बन सकते हैं, राहुल गांधी हैं, उसमें आप आ, mallikarjun kharge हैं, अनेक नेता हैं कांग्रेस पार्टी में, सिद्धारमैया हैं, किसी का नाम ले लीजिए, बहुत बड़े-बड़े नेता अशोक गहलोत हैं। तो ऐसी स्थिति में इन तमाम घटकों ने लगभग ये मन बना लिया है। हमारी कई पार्टी, जितनी पार्टी जिनकी चर्चा मैं कर रहा हूं, कमोबेश इनके अनेक नेताओं से मैंने बातचीत की और उससे ये महसूस हुआ मुझे कि इनकी सबकी आम राय बनी है, कंसेंसस है कि वाकई इस बार प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट के रूप में किसी को पेश नहीं करेंगे, किसी के नाम पर, किसी के चेहरे पर वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, india एलायंस को आगे रखेंगे। इसलिए मैं समझता हूं कि जो एक विवाद ये पैदा हो गया है एक एक कंट्रोवर्सी जो इंडिया अलायंस में खड़ी हो गई है, खासकर JDU की तरफ से, तो मुझे लगता है कि वो एक गैर जरूरी कंट्रोवर्सी है, गैर जरूरी विवाद है, उसमें कोई दम नहीं है। अगर mamata banerjee ने नाम ले लिया, कई बार लोग आपस में बैठते हैं, गप करते हैं मीटिंग में, हो सकता है कोई उनकी योजना भी इसके पीछे हो, नोबडी नोज उनके दिल में क्या था और क्या उन्होंने व्यक्त किया, क्यों व्यक्त कर दिया मीटिंग में ये बात, नोबडी नोज। मैं समझता हूं कि सबसे बेहतर तरीका ये हुआ होता कि उस बैठक में ही JDU की तरफ से पूछा गया होता कि जब मुंबई बैठक में तय हो गया था कि कोई चेहरा नहीं रहेगा, तो आप आज ये नाम क्यों ले रही हैं? उस मुद्दे को फिर से मीडिया में उठाना, मीडिया के जरिए उठाना, मुझे लगता है कि ये एलायंस की जो एकजुटता है उसके लिए बहुत अच्छी नहीं बात है। अब जो बात बीत गई वो बीत गई, आगे से इस बारे में आपस में जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, घटक दल हैं, उनको मशविरा जरूर करना चाहिए ताकि ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो। और अगर चेहरा पेश करना है तो कंसेंसस इमर्ज करनी चाहिए, इमर्ज करनी चाहिए, सिर्फ मेजॉरिटी माइनॉरिटी नहीं बल्कि आम सहमति से किसी एक चेहरे को जरूर पेश किया जाना चाहिए। मिस्टर mallikarjun kharge का चेहरा हो सकता है या किसी और का भी हो सकता है। निश्चित रूप से mallikarjun kharge एक महत्वपूर्ण चेहरा हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। देश की जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो उनके साथ बहुत सारी वरीयताएं हैं, बहुत सारी उनकी अपनी विशेषताएं हैं, वो अलग कहानी है। लेकिन जो भी हो वो तो सामने आना चाहिए तभी जब कंसेंसस हो। मुझे लगता है कि ये बात अब धीरे-धीरे कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो हैं, जो घटक दल हैं, उनके बीच इस, ये इस मुद्दे पर चर्चा हो रही है। अभी ये एक अलग से विवाद था साहब कि नीतीश कुमार जी जो हैं वो रूठ गए हैं, वो नाराज हो गए हैं, लेकिन उनसे मुलाकात न केवल की तेजस्वी यादव ने बल्कि राहुल गांधी ने तो फोन पर बातचीत की उनसे, और दोनों तरफ से कहा गया, जो JDU के जो सूत्र हैं वो बताते हैं कि नहीं, कोई ऐसी स्थिति नहीं है, कोई, कोई नाराजगी नहीं है, अपनी जो सहमति असहमति है वो हम लोगों ने व्यक्त कर दी है, लेकिन कोई नाराजगी की बात नहीं है जो इंडिया अलायंस को नुकसान पहुंचाने वाली हो, ऐसी कोई बात नहीं है। आज ही मैंने JDU के एक वरिष्ठ नेता से बातचीत की, उन्होंने भी यही बात कही कि आपस में सहमति असहमति होती रहती है, लेकिन इंडिया एलायंस के नुकसान की कीमत पर कोई सहमति असहमति का प्रश्न यहां उठता ही नहीं है। इस बीच में एक चर्चा और है कि JDU 29 दिसंबर को अपनी बैठक कर रहा है, नेशनल एग्जीक्यूटिव की बैठक और संभवतः काउंसिल की भी बैठक। तो क्या इसमें कोई ऐसा तो निर्णय नहीं ले लिया जाएगा जो कि बहुत ही घातक हो जाए? ये भी आशंका भरे सवाल उठ रहे हैं। दोस्तों, इस बारे में मैंने पटना स्थित बहुत सारे जो JDU से जुड़े लोग हैं उनसे, इसके अलावा बहुत सारे जो पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स हैं उनसे भी मैंने चर्चा की। और जो मेरी जानकारी है कि JDU की बैठक में मूलतः उनके संगठन के आपसी जो मसले हैं उनको तय करने का एक फैसला किया जा सकता है। इसमें नए अध्यक्ष का चयन भी हो सकता है, क्योंकि जो मौजूदा अध्यक्ष हैं ललन सिंह जी, राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह, उनको लोकसभा का चुनाव भी लड़ना है, वैसे भी वो लोकसभा के मेंबर हैं, अगला चुनाव भी उनको लड़ना है, तो चुनावी तैयारी में वो बिजी रहेंगे। तो हो सकता है कि सांगठनिक स्तर पर <clears throat> ये जिम्मेदारी किसी और को दी जाए। हो सकता है नीतीश कुमार स्वयं वो जिम्मेदारी लेना पसंद करें या किसी अन्य को भी वो सौंप सकते हैं। तो ये जो चर्चा 29 दिसंबर की बैठक की चली बहुत सारे हलकों में कि ये इंडिया अलायंस को लेकर कोई प्रॉब्लम तो नहीं क्रिएट होने जा रही है JDU में, तो ये भी एक चर्चा चली कि भाई 29 की बैठक में ऐसा कुछ तो नहीं हो जाएगा जो इंडिया अलायंस को नुकसानदेह हो। तो मुझे नहीं लगता कि इसका कोई इसका कोई सवाल उठता है, क्योंकि जो किरदार हैं पार्टी के महत्वपूर्ण लोग हैं वो भी इस बात का खंडन करते हैं। तो इसलिए दोस्तों मुझे लगता है कि JDU में समस्याएं जरूर हैं, खासकर इंडिया अलायंस के कामकाज को लेकर, उनके उनके विभिन्न घटकों से असहमतियों को लेकर। देखिए इस इस अलायंस में निश्चित रूप से एक पार्टी की तरह जैसे लोग काम करते हैं वैसा तो हो नहीं सकता। ये एक अलायंस है, इसमें तो मानना पड़ेगा कि अलग-अलग पार्टियां हैं, अलग-अलग नेता हैं, अलग-अलग उनके सरोकार हैं, लेकिन तमाम सरोकारों और व्यक्तिगत आकांक्षाओं, महत्वाकांक्षाओं के बावजूद जो देश के सामने गंभीर चुनौतियां हैं उन चुनौतियों से वो रूबरू भी हैं। और यही कारण है, यही वो पॉइंट है जिस पर यूनाइट होने के लिए सभी एकमत हुए हैं, सहमत हुए हैं। इसमें सीमेंटिंग फोर्स निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी आज की तारीख में है। एक जमाना था जब यूनाइटेड फ्रंट वगैरह के जमाने में हमने देखा था कि जो मोर्चा बनता था उसमें सीमेंटिंग फोर्स रहते थे हरकिशन सिंह सुरजीत। आप देख लीजिए राष्ट्रीय मोर्चा यूनाइटेड फ्रंट का दौर, Surjit Singh I mean Harkishan Singh Surjeet जो हैं वो एक सूत्र होते थे जो सबको सबको जोड़ लेते थे। आज की तारीख में वो सूत्र निश्चित रूप से mallikarjun kharge या राहुल गांधी को बनना पड़ेगा। अगर वो नहीं बनते तो मुश्किलात जरूर पैदा हो जाएंगी। और अभी तक जो दिखाई दे रहा है कि वाकई इस फ्रंट के लिए, इस एलायंस के लिए कांग्रेस पहल कर रही है। नीतीश कुमार की नाराजगी की खबर जैसे ही आई, राहुल गांधी ने तुरंत उनको फोन किया, उनसे बातचीत की। तेजस्वी यादव स्वयं उनके घर गए मुख्यमंत्री के, उनकी वहां लंबी बातचीत हुई और हमने सुना है कमरा बंद बातचीत हुई, कोई और नहीं था, सिर्फ दो ही लोग थे। हो सकता है कि उसमें प्रशासकीय मसलों पर भी बात हुई हो, लेकिन पॉलिटिकल इश्यूज जरूर डिस्कस किए गए, ऐसा मुझे लगता है, और, और, और अन्य सूत्र भी बताते हैं। तो ये ले देकर जो स्थितियां इस समय इंडिया अलायंस को लेकर जो सवालात उभर रहे थे, बहुत सारी आशंका भरी रिपोर्ट्स आ रही थीं, उस पर मैंने सोचा कि आपके समक्ष अपनी बात कहूं, अपनी टिप्पणी मैं दर्ज करूं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।